मित्रों, मेरा कार्तिक विशेष गोपाष्टमी। राधे राधे मित्रों, मैं आपको गोपाष्टमी की कथा सुनाने जा रही हूँ। गोपाष्टमी की कथा सुनने मास से जीवन के सारे काम पूर्ण हो जाते हैं। एक साहूकार था, लेकिन वह बहुत ही कंजूस था। साहूकार की स्त्री मंदिर जाती, पूजा पाठ करती, लेकिन साहूकार ना करता। एक दिन साहूकार की स्त्री और उसकी सहेलियाँ कहती, कल गोपाष्टमी है तो गौ का दान करेंगे। लेकिन साहूकार की स्त्री बोली, बहन, साहूकार मुझे दान कुछ दान पुण्य नहीं करने देगा। तो सहेलियाँ बोली, घर में सोना है तो तुम सोने की गाय बनवा लो और ऊपर से मिट्टी लपेट देना, ठीक है। उसने वैसा ही किया। साहूकार से पूछा कि हम कल गोपाष्टमी पर गाय दान करें? तो साहूकार कहने लगा, क्या ज़रूरत है करने की, हम पहले ही कर चुके हैं। तो साहूकार की स्त्री बोली, मेरा मन है, कुछ खर्च ना होगा, मिट्टी की गाय दान दान करना है, हमने बना ली है। तो उसने कहा, ठीक है। तो उन्हें इसके लिए मुझे पंडित को जिवाना पड़ेगा। तो उसने कहा, ठीक है, पंडित को खिला दे, लेकिन रूखा सूखा खिलाना। साहूकारनी बोली, ठीक है। उसने आटे में खूब घी डाला और रोटी बनाई और दाल में भी घी डाला। तो दाल रोटी अच्छे से बना के पंडित को खिला दी। पंडित ने बोला, साहूकारनी, दाल रोटी में पूरा स्वाद है। साहूकारनी बोली, वैसा वैसी ही गाय खूब खूबसूरत है। पंडित गाय लेकर और चारा लेकर घर पहुंचा। पंडितानी मिट्टी की गाय, पंडितानी बोली, मिट्टी की गाय, चलो बच्चे खेलेंगे। बच्चे खेलते खेलते आंगन में गाय छोड़कर चले गए। रात में बारिश आई, मिट्टी की मिट्टी बह गई, सोना रह गया। तो पंडित बोला, सोने की गाय देखकर चलो शादी में बेटी के काम आवेगी। कुछ दिन बाद साहूकार खत्म हो गया, वह इस संसार से चला गया। तो बैतरणी नदी पार करने के लिए मिट्टी की गाय आई। तो यमराज बोला कि तुमने तो कुछ भी दान पुण्य नहीं किया, लेकिन तुम्हारी साहूकारनी ने किया था, सो साहूकार तुम्हारे लिए आई है। बैतरणी नदी में जैसे साहूकार ने पूंछ पकड़कर पार करना चाहा तो मिट्टी घुल गई। साहूकार ने सोचा, अगर हम पहले दान पुण्य कर लेते तो अच्छा था, अब तो मैं नदी में डूब जाऊंगा। मिट्टी जैसे घुली तो सोने की गाय निकल आई। साहूकार बोला, साहूकार ने बड़ा अच्छा काम किया, चलो नदी पार हो जावेगी। मित्रों, जो भी गोपाष्टमी पर जो व्यक्ति दान पुण्य करता है और गाय की विशेष पूजा करता है तो उसे बड़ी सुख शांति सुख समृद्धि प्राप्त होती है।
मित्रों, आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना कर देना प्लीज़।